हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग करेंगे कक्षा छः NCERT Vasant बुक से कविता चाँद से थोड़ी सी गप्पे। तो चलिए इसको देख लेते हैं। बच्चों, ये जो कविता है ना, ये लिखी है शमशेर सिंह बहादुर जी ने। इस कविता में वो बताते हैं चंद्रमा के बारे में, चाँद के बारे में, जिसको आप सब प्यार से चंदा मामा बुलाते हैं। इस कविता में वो बताते हैं कि दस ग्यारह साल की एक लड़की चाँद के बारे में क्या सोचती है। बच्चों, आपने चंदा मामा को तो देखा होगा, रोज रात में आते हैं, है ना? और एक दिन ऐसा भी आता है जो बिल्कुल दिखाई नहीं देते, वो आपको अलग अलग साइजेस में दिखाई देते हैं। कभी वो बिल्कुल गोल होते हैं, कभी उससे छोटे, फिर उससे छोटे, फिर उससे छोटे और फिर बहुत छोटे हो जाते हैं। इसी तरह से पहले बहुत छोटे दिखाई देते हैं, फिर उससे बड़े, फिर उससे बड़े और फिर उससे बड़े और फिर लास्ट में आकर वो बिल्कुल गोल नज़र आते हैं। तो यहाँ पर दस ग्यारह साल की लड़की चंदा मामा के बारे में क्या सोचती है, जरा देख लेते हैं। वो कहती है, गोल है खूब मगर आप तिरछे नज़र आते हैं जरा। आप पहने हुए हैं कुल आकाश तारो जड़ा, सिर्फ मुंह खोले हुए हैं अपना गोरा चिट्टा गोल मटोल। वो लड़की कहती है कि आप बिल्कुल गोल नज़र आते हैं, आप गोल हैं खूब मगर आप गोल हैं लेकिन थोड़े से तिरछे नज़र आते हैं। आपने देखा होगा ना बच्चों, चांद जो है वो कैसे नज़र आते हैं, गोल होते हुए भी थोड़े से तिरछे नज़र आते हैं। ऐसे ही वो लड़की भी यही कहती है, वो कहती है कि आप गोल तो खूब हैं मगर थोड़े से तिरछे नज़र आते हैं। आपने क्या पहना हुआ है? आपने पूरा आसमान पहना हुआ है तारों जड़ा। आप भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की ड्रेसेस पहनते हैं ना, अलग अलग तरह की ड्रेस पहनते हैं। उसी तरह से चंदा मामा आपने भी तारों जड़ी ड्रेस पहनी हुई है। आपकी ड्रेस ऐसी है जिस पर बहुत से तारे लगे हुए हैं। आप उसमें से कैसे हैं? सिर्फ मुंह खोले हुए हैं अपना, गोरा चिट्टा गोल मटोल, और उस ड्रेस में से आपका केवल गोल सा मुंह ही दिखाई देता है जो बिल्कुल गोरा चिट्टा है और बिल्कुल गोल मटोल है। अपनी पोशाक को फैलाए हुए चारों सिमत आप कुछ तिरछे नजर आते हैं, जाने कैसे। खूब है गोगी, वाह जी वाह, हमको बुद्धू ही निरा समझा है, हम समझते ही नहीं जैसे कि आपको बीमारी है। आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस यानी कि बढ़ते ही चले जाते हैं।
दम नहीं लेते हैं जब तक बिल्कुल ही गोल ना हो जाए, बिल्कुल गोल। यह मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता है। आगे कवि उस 10-11 साल की लड़की के भावनाओं के माध्यम से चांद के बारे में क्या समझाते हैं, आइए देखते हैं। वो कहते हैं कि लड़की चांद के लिए कहती है कि आपने अपनी पोशाक को, अपनी ड्रेस को फैलाया हुआ है चारों सिमत यानी चारों दिशाओं में। आपने अपनी पोशाक को चारों दिशाओं में फैलाया हुआ है और आप कुछ तिरछे ही नज़र आते हैं। खूब है गोकी, आप गोल होते हुए भी थोड़े से तिरछे नज़र आते हैं। वाह जी वाह। और आपने हमको निरा बुद्धू ही समझा है। निरा कहते हैं बिल्कुल, बुद्धू यानी मूर्ख, आपने हमको बुद्धू समझा है। इसका मतलब क्या हुआ? इस, इसका मतलब ये हुआ कि लड़की कहती है कि हम बुद्धू नहीं हैं और आप हमको बुद्धू समझते हो। लड़की कहती है हम सब समझते हैं आपको ना कोई बीमारी है। आप जब घटने लगते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और जब बढ़ते हैं तो बस बढ़ते ही चले जाते हैं, और तब तक आप दम नहीं लेते, तब तक आप सांस नहीं लेते जब तक कि आप बिल्कुल गोल ना हो जाए, बिल्कुल गोल। आपका मरज यानी आपकी बीमारी सही होने में नहीं आती। आपको ये बीमारी आज की नहीं है, आपको ये बीमारी हमेशा से लगी है और पता नहीं कब तक चलेगी। आपकी ये जो बीमारी है ना, ये बिल्कुल ठीक नहीं होती। आप बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं और फिर जब छोटे होने लगते हैं, छोटे होते जाते हैं, छोटे होते जाते हैं। बच्चों, आप ये बात तो बिल्कुल अच्छे से जानते होंगे कि चंद्रमा पूरे गोल कौन से दिन होते हैं। तो वो पूरे गोल कब होते हैं? वो होते हैं पूर्णमासी के दिन। उसको आप क्या बोलते हैं? फुल मून डे बोलते हैं। और जब बिल्कुल दिखाई ही नहीं देते उस दिन को क्या बोला जाता है? उस दिन को अमावस्या बोला जाता है। आप चंदा मामा के बारे में क्या सोचते हैं? आप मून के बारे में क्या सोचते हैं? आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और बच्चों, क्या आपको भी ये लगता है कि चंदा मामा को कोई बीमारी है कि वो कभी छोटे होते जाते हैं और कभी बढ़ते ही चले जाते हैं? तो बच्चों, ये जो कविता है ये लिखी है शमशेर सिंह बहादुर जी ने। और क्या आप जानते हैं कि उनका जन्म कहाँ पर हुआ था? उनका जन्म हुआ था उत्तर प्रदेश में। तो उनका जो जन्म है ना, वो हुआ था सन 1911 में और हुआ था देहरादून में। तो आप सोच रहे होंगे कि मैंने अभी आपको उत्तर प्रदेश बोला और साथ में देहरादून भी बोला, ऐसा कैसे? कि देहरादून तो उत्तराखंड में है, लेकिन बच्चों पहले जो है ना देहरादून उत्तर प्रदेश का ही हिस्सा था और सन 2000 में उत्तराखंड को एक अलग राज्य घोषित कर दिया गया था।
और उत्तराखंड में देहरादून आता है। तो इस तरह से आप ये भी कह सकते हैं कि शमशेर सिंह बहादुर जी का जन्म उत्तराखंड के देहरादून जिले में हुआ था। और बच्चों, उनकी मृत्यु कब हुई, क्या आप बता सकते हैं? तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। शमशेर सिंह बहादुर जी की मृत्यु जो हुई थी ना, वो हुई थी सन उन्नीस सौ तिरानवे में, यानी 1993 में। और उन्होंने बहुत सी कविताएं लिखी है, जिसमें से एक प्रमुख कविता चांद से कुछ गप्पे आपकी पाठ्यपुस्तक में भी है। और आपको बताना है आपको ये वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching. बहुत जल्द मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में।